जय हिंद दोस्तों, आज बात करेंगे कक्षा बारहवीं विषय भूगोल चैप्टर टू, जिसका नाम है विश्व की जनसंख्या वितरण घनत्व तथा वृद्धि। इसका हम फुल एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं, जो कि आपके एनसीईआरटी बुक के द्वारा कराया जाएगा। जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं उसी को आपको डिटेल में समझाएंगे, तो आप इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मेरे दोस्त, अभी तक आपने चैप्टर वन जिसका नाम है मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र, उसका अभी तक वीडियो आपने नहीं देखा तो जाके जरूर देख लीजिएगा। देखिए मेरे दोस्त, सबसे पहले क्या है, भूगोल है, चैप्टर टू है, और आपने चैप्टर वन नहीं देखे हैं तो चैप्टर टू आपको बहुत ही कम समझ में आएगा। तो हम आपको यही कहेंगे कि चैप्टर वन भी जाके देख लीजिए, जिसमें आपको फुल एक्सप्लेनेशन जो कि आपकी एनसीईआरटी बुक है उसका फुल एक्सप्लेनेशन किया गया, जो कि लाइन बाय लाइन थ्योरी होता है वो करा दिए हैं। उसके बाद रही सब्जेक्टिव, तो सब्जेक्टिव भी करा दिए चैप्टर वन का। उसके बाद MCQ वो भी आपको करा दिए, जो कि आपके बहुत ही अच्छा नंबर लाने में सहयोग करेगा। तो जाके जरूर देखिएगा, जिसका लिंक हम आपको आई बटन में या तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। वहां पर अगर आप जाके देख लेते हैं तो Geography का चैप्टर वाइज वीडियो मिल जाएगी। चलिए हम आगे चलते हैं। उससे पहले मेरे दोस्त, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कब? जब आपको वीडियो अच्छा लगेगा तब कर लीजिएगा, नहीं अच्छा लगेगा तो चैनल सब्सक्राइब करने वाली बात नहीं है। आपको वीडियो समझ में बहुत ही ज़्यादा आएगा, तो देखते रहिए और मज़ा आएगा, ठीक है। उससे पहले मेरे दोस्त, अगर आपको ट्वेल्थ क्लास का ऑल नोट्स जैसे ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव, क्वेश्चन बैंक, ये सभी के सभी चाहिए, Model Paper, तो इस नंबर पे एक बार संपर्क जरूर कीजिएगा। चलिए हम आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, परिचय किसके बारे में, तो हम पहले बात करेंगे। यहाँ पर देखिएगा क्या लिखा है, विश्व की जनसंख्या, मतलब कि जो पूरे विश्व में कितनी जनसंख्या है इन सब के बारे में, तथा घनत्व एवं वृद्धि, मतलब कि घनत्व कितने दूर में फैला हुआ और कितने वृद्धि हो रहा है साल भर में, या कितने साल वृद्धि होते ही जा रहा है, तो इन सब के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, परिचय। तो परिचय में क्या लिखा है, इंट्रोडक्शन, किसी देश की वास्तविक पूंजी उस देश में निवासित लोगों पर होते हैं। सही बात है बिल्कुल। अब देखिए, जो लोग अगर जिंदा नहीं रहेंगे तो उसमें पूंजी की कोई आवश्यकता है नहीं है, तो किस पे आधारित है, मानव पे आधारित है। जो भी चीज पूंजी सामग्री उमाग्री जो भी चीज है वह सब किस पे आधारित है, मानव पर निर्भर है, ठीक है। क्योंकि यही लोग देश के संसाधनों का उपयोग करते हैं। बिल्कुल, अगर मानव नहीं रहेगा तो देश के संसाधन कैसे उपयोग कर सकते हैं, जैसे हवाई जहाज हो गया, इसका उपयोग किया, कार का उपयोग किया, तो ये हम किसी न किसी प्रकार की किसी न किसी वस्तु को उपयोग करते हैं। किसी भी देश की मानव भूगोल में जनसंख्या के वितरण, घनत्व तथा वृद्धि के अतिरिक्त, मतलब इसके अंतर इसके अलावा और भी कुछ जरूरी है, जबकि लिंगानुपात, लिंगानुपात में आपके मृत्यु जैसे हो गया, महिला और पुरुष ये भी होते हैं, जन्म दर हो गया, मृत्यु दर हो गया, साक्षरता मतलब पढ़े लिखे कितने लोग हैं, नगरीय जनसंख्या कितनी है, ग्रामीण जनसंख्या कितनी है, तथा कार्यशील जनसंख्या सम्मिलित है। इन सब के बारे में हम डिटेल में आपको समझाएंगे और इस वीडियो के देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं होगी। चलिए आप आगे चलते हैं।
यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, जॉर्ज बी क्रेसी के अनुसार, ये जो है इसके अनुसार कुछ न कुछ बोला गया। देखिए क्या करा है, एशिया में ऐसे क्षेत्र बहुत अधिक है जहाँ जनसंख्या कम है तथा ऐसे क्षेत्र कम है जहाँ जनसंख्या अधिक है। अब समझिएगा, मान लीजिए आप बिहार में रह रहे, ठीक है, अब थोड़ा समझाते समझाते हैं हम डिटेल में, ठीक है। बिहार में रहते या झारखंड में रहते या यूपी में रहते हैं, कहीं भी रहते हैं। जैसे मान लीजिए बिहार में रहते हैं या झारखंड में, तो यहाँ पर क्या है, एक जगह बहुत ही बहुत घना है, मतलब बहुत जनसंख्या है। और झारखंड में ले लीजिए, झारखंड में क्या है, क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या है, आदमी बहुत ही कम है। तो उसी कह रहा है तो एशिया में ऐसे भी बहुत क्षेत्र है, बहुत अधिक है जहाँ जनसंख्या कम है, मतलब कि बिहार के माने तो जनसंख्या बहुत ज़्यादा है और झारखंड की क्या वाले बहुत ही कम है, क्षेत्रफल बहुत बड़ा फैला हुआ है, तथा ऐसे क्षेत्र कम है जहाँ जनसंख्या अधिक है, मतलब ऐसा क्षेत्र भी है। तो ये आपको हाँ हंड्रेड परसेंट दावा देते कि आपके ये समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं, थोड़ा सा हम धीरे धीरे पढ़ाते हैं मेरे दोस्त, लेकिन मेरा पढ़ाने का तरीका सभी से अलग होता है। हम सीधे डिटेल में बोलते नहीं जाते हैं, आपको कोशिश करते कि समझावें, समझना मेन चीज़ है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए जॉर्ज बी क्रेसी के अनुसार, जॉर्ज बी क्रेसी के अनुसार क्या बोलता है, वर्तमान में विश्व की कुल जनसंख्या का लगभग नब्बे प्रतिशत भाग समस्त स्थलीय भाग के केवल दस भाग पर निवास करती है। क्या होता है देखिए, सौ परसेंट होता है ना पूरा, देखिए सौ परसेंट होता है, सौ परसेंट में से क्या होता है, नब्बे परसेंट जो है भाग में निवास नहीं करते लोग, मतलब वहाँ पर नहीं रहते हैं, सिर्फ कितना परसेंट में, दस परसेंट पे ही निवास करते हैं। समझ रहे हैं मेरी बात को। सौ परसेंट देखिए पूरा कितना होता है, सौ परसेंट होता है, जिसमें नब्बे परसेंट भाग पर निवास नहीं करते हैं और दस परसेंट ही पर निवास करते हैं। तो ये भी मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। चलिए ये सब आपको सभी के सभी एनसीईआरटी बुक में मिलेगा, क्योंकि हम कहीं और से नहीं लाते, सिर्फ एनसीईआरटी से, एनसीईआरटी, ठीक है, पूरा का पूरा एनसीईआरटी बुक से द्वारा कराया जाता है, जो कि आपके चैप्टर वाइज करा रहे हैं। अभी तक चैप्टर वन कंप्लीट हो गया है, जिसमें सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव एक्सप्लेनेशन कराते हुए, ऐसा बहुत ही कम टीचर कराते हैं, मतलब दो तीन चार हम देखते हैं यूट्यूब पे भी, तो बहुत ही कम है, ठीक है, लेकिन है, ऐसा नहीं कि नहीं है, हम ही खाली और भी है। चलिए विश्व में जनसंख्या वितरण कुछ महत्वपूर्ण परिभाषा है। देखिए विश्व में जो है जनसंख्या वितरण हो रहा है, उसकी कुछ महत्वपूर्ण परिभाषा वो दी है, ठीक है। दक्षिण गोलार्ध में विश्व की केवल 10% जनसंख्या निवास करती है, जबकि उत्तरी गोलार्ध में विश्व के शेष 90% जनसंख्या रहती है। क्या होता है देखिए समझिए, यहाँ पर दक्षिणी जो गोलार्ध है वहाँ पर कितने प्रतिशत रहते हैं, 10% जनसंख्या निवास करते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि दक्षिणी गोलार्ध में कितने परसेंट लोग निवास करते हैं, तो 10%, कितने, 10। और उत्तरी गोलार्ध में कितने, तो 90% निवास करते हैं शेष, जनसंख्या रहती है। ये हो क्या, आगे चलिए, दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका तथा ऑस्ट्रेलिया तीन दक्षिणी महाद्वीपों में विश्व के लगभग 21 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। कितने? 21 प्रतिशत निवास करती है, लेकिन भूमि क्षेत्रफल 40 प्रतिशत है। तो देखिए यहाँ पर समझिएगा, 40 में से 21 घटा दीजिए, थोड़ा सा हम आगे ले लेते हैं। 40 में से 21 घटाइए कितना होगा मेरे दोस्त? ये हो गया 9, ये हो गया 1, मतलब कि 19 परसेंट जो है जनसंख्या वह खाली रहती है। समझ रहे, 19 परसेंट जनसंख्या वह खाली है। यही कह रहा है कि दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तीन महाद्वीप, एक एशिया महाद्वीप भी है तो उसमें थोड़ा सा जनसंख्या बहुत ज़्यादा है एशिया महादेश में, ठीक है, लेकिन इन सब देशों में बहुत ही कम है, तो इक्कीस प्रतिशत जनसंख्या, लेकिन चालीस परसेंट भूमि है। अब आगे बात करते हैं, विश्व के लगभग पैंसठ प्रतिशत भूभाग पर बिना बसे हुए क्षेत्र हैं। पैंसठ परसेंट, देखिए पैंसठ परसेंट समझ रहे कितना हुआ कि लाखों यहाँ के जो होगा वो निवास नहीं करते हैं, बिना बसे हुए हैं, वो नहीं बसे, नहीं होता क्या हार वो इधर उधर गया वो होता है, जिनमें विश्व की केवल पाँच प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। कितने? पाँच परसेंट ही निवास करती है, बाकी सब पैंसठ परसेंट ऐसे ही रहता है। वर्ष 2018 में विश्व की कुल जनसंख्या सात सौ बासठ पॉइंट वन करोड़ थी। कितने? 2018 में पूरे विश्व के, मतलब कि पूरा, अगर रुकिए, वेट वेट वेट, अब देखिए थोड़ा सा समझिएगा क्या करा है कि वर्ष 2018 में विश्व की कुल जनसंख्या, मतलब कि पूरे जो वर्ल्ड है, सिर्फ भारत को नहीं पूरे वर्ल्ड में कितने थे? सात सौ बासठ पॉइंट वन करोड़ थी। कब, किसके अकॉर्डिंग? 2018 के अकॉर्डिंग। लेकिन, लेकिन एक बात समझिए मेरे दोस्त, एक किलो, एक किलो, एक प्रति किलोमीटर में अंठावन व्यक्ति थे। मतलब कि यहाँ पर जैसे मान लीजिए ये एक किलोमीटर जैसे हो रहा है तो वहाँ पर कितने लोग रहते थे? अंठावन लोग। अभी फिलहाल कितने होंगे? साठ होंगे, सत्तर हो सकते हैं, संभवतः बढ़े ही होंगे या तो कम भी सकते हैं। ये जरूरी नहीं कि हमेशा बढ़वे करते हैं, संभवतः कटवे करते हैं, लेकिन ज़्यादातर चांस रहता है बढ़ने की क्रिया, ठीक है, क्योंकि यह बढ़ने की प्रक्रिया को ही दर्शाता है, ठीक है। जनसंख्या जो है वह बढ़ता बहुत ज़्यादा है और घटता बहुत कम है। तो इसका राइट आपको समझ में आ गया, ये भी समझ में आ गया। चलिए कुछ ऐसा बात करते हैं जो कि आपको दिमाग हिला देने वाली बात है, ठीक है। चलिए देखिए कहाँ से कहाँ से हो गया ये भी देख लेते हैं। सबसे पहले हम परिचय आपको दे दिए किसके बारे में, ये तो ये आपको समझ में आ गया। ये कुछ महत्वपूर्ण था जिसमें से आपको पूछा जा सकता है कुछ, ये अपने कॉपी में नोट करते हुए चलिए, ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन ज़्यादा खासकर ये ज़्यादा पूछा जाएगा। विश्व के दस सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश वर्ष 2020 के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है। कब? वर्ष 2020 और 22 23 कुछ भी बताया जाएगा, 24 का भी धीरे धीरे आएगा तो उसका भी धीरे धीरे हम बता देंगे, ठीक है। पहले बाय 2020 का समझ लीजिए, फिर बाद में 2024 का भी दिखा देंगे, Telegram से जुड़ जाइएगा, वहाँ पर हम डालते रहते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ बात करते हैं वर्ष कितने, 10 बोले जा रहा है। आपसे सब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है विश्व के 4 सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश बताएं, विश्व के सर्व चार जनसंख्या बताइए। तो सबसे पहले आपके देश में देखिए, देश हो गया जनसंख्या में 10 लाख में है, विश्व की जनसंख्या इतना है। तो यहाँ पर देखिए कितना है, चीन सबसे नंबर 1 पे है, कितने पे, चीन है नंबर, उसके बाद भारत है, उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका है, उसके बाद इंडोनेशिया है, पाकिस्तान है, ब्राजील है। वैसे के बात करें नाइजीरिया है, बांग्लादेश है, रूस है, मैक्सिको है। तो ये आपको ज़्यादा खासकर इम्पोर्टेंट रखना है, ठीक है, ये याद रखना बहुत ही ज़रूरी है मेरे दोस्त। यहाँ पर देखिएगा तो भारत की जनसंख्या कितनी है, 138 करोड़ है, अभी तो 150 करोड़ हो गया है, ठीक है, 150 करोड़ शायद हो गया है। और यहीं चीन की बात करें तो 1400 करोड़ यहाँ पर है, लेकिन 1400 करोड़ यहाँ 2020 के अकॉर्डिंग, अभी 2022 चल रहा है, 2022 या 23 मान लीजिए, 2023 मान लीजिए, तो इसके अकॉर्डिंग बताया जा रहा है। तो अभी 138 करोड़ 2020 के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है, ठीक है, दो सौ, दो हज़ार है। तो यहाँ पर कितना है, 138 करोड़, और ये यहाँ कितना है, 1400 करोड़। लेकिन एक हम सब देखे हुए थे पहले, कुछ दिन पहले क्या सुने हुए थे कि चीन जो है ना उसको पछाड़ कर इंडिया नंबर 1 पे निकलने वाला है, किसमें, जनसंख्या के मामले में। क्या है, ये जो चीन है वो नंबर 1 पे है, इसे पीछे छोड़कर भारत निकलने वाला है नंबर 1 में, ठीक है। चलिए यहाँ तक तो आपको डाउट क्लियर है ना, इसमें से कोई बता दीजिएगा ना चार, जैसे बता दीजिएगा चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, ब्राजील। देखिए सबसे पीछे जाता है हमारा वो आता है मैक्सिको, मैक्सिको सबसे पीछे आता है। रूस भी बहुत पीछे आ गया ना जनसंख्या का मामला में, लेकिन विकसित बहुत ज़्यादा ये भी रूस है। वहीं बात करें 1991 से पहले की बात करें तो वह भी शक्तिशाली था, लेकिन कुछ दिन बाद ये रूस बहुत ही विखंडित हो गया, बहुत ही खराब इसका स्थिति हो गया था। चलिए वो सब बाद में बात करेंगे, ये सब पहले भी बताए हुए हैं, पॉलिटिकल साइंस का वीडियो देखे होंगे, जो स्टूडेंट का होगा तो उसको पता ही चल गया होगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पर पॉइंट नंबर देखिए क्या लिखा है, कुल महाद्वीपों की जनसंख्या वर्ष 2020 के अकॉर्डिंग बता रहा है। किसके, वर्ष 2020 के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है, क्योंकि 2022 का भी दे नहीं सकता है, 2022 का आंकड़ा भी नहीं निकाला जा सकता है, नहीं 21 का भी निकाला जा सकता है, सिर्फ 2 साल 3 साल पीछे का ही निकाला जाता है, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा सर 2022 के लाए हैं, नहीं नहीं नहीं, दो सर 2020 का नहीं है, आपको समझिए क्या है। सबसे पहले देखिए क्या है आपके जो है वो आपके एशिया महादेश में, ये देखिए पूरा ये पृथ्वी गोल है, क्या है पृथ्वी, क्या है गोल है। तो सबसे जो ज़्यादा बड़ा है क्या है, ये हमारे एशिया महादेश है, जिसमें जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। उसके बाद आप देख सकते हैं अफ्रीका में, किसमें, अफ्रीका में। उसके बाद अगर आप देखिएगा तो आपके है यूरोप महादेश में, किसमें, यूरोप महादेश में। उसके बाद कीजिएगा तो ये हमारे दक्षिणी अमेरिका में। उसके बाद देखिए तो उत्तरी अमेरिका में, जो कि उत्तरी गोलार्ध समझे थे और दक्षिणी गोलार्ध यही है, ठीक है। क्या समझे थे, देखिए ये एशिया हो गया, ये सब नहीं छोड़ रहा है, ये सब कुछ नहीं है। आपको ज़्यादा खासकर क्या रखना है, ये, ये ये याद रखना है, क्या रखे याद, ये ये उत्तरी गोलार्ध है, ये दक्षिणी गोलार्ध है। दक्षिणी गोलार्ध में थोड़ा सा ज़्यादा आपको बताए हुए थे कि यहाँ पर जो था कितना परसेंट आप दिखा देते थोड़ा सा, यहाँ पर देखिए क्या है, दक्षिणी गोलार्ध में दस परसेंट जनसंख्या निवास करती है, उत्तरी गोलार्ध में नब्बे परसेंट शेष रह जाती है। ठीक है, आगे चलिए, अब आप हम करते हैं, ये तो आपको समझ में आ गया जनसंख्या घनत्व, पॉपुलेशन डेंसिटी, डेंसिटी, ठीक है, थोड़ा सा इंग्लिश में तो आप फोकस दीजिए, अच्छा रहेगा। अब चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं जनसंख्या घनत्व की गणना करने के लिए जनसंख्या को क्षेत्रफल से विभाजित किया जाता है। ये आपको समझ में नहीं आया ना, नहीं आया, आगे बताएंगे कैसे समझ में आएगा। तथा भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाले लोगों की जनसंख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। इसका सूत्र इस प्रकार है, सूत्र के माध्यम से आप बहुत ही अच्छा समझ सकते हैं। फिर से एक बार रिपीट कर देंगे तो और अच्छा रहेगा। समझिए क्या कर रहा है, जनसंख्या घनत्व की गणना करने के लिए, मतलब कि इसके मापने के लिए क्या कर सकते हैं, जनसंख्या को क्षेत्रफल से विभाजित किया जाएगा। किससे, जनसंख्या जो है यहाँ पर जनसंख्या होगा और बट्टे में क्षेत्रफल से क्या जाएगा, विभाजित किया जाएगा। तथा भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाले लोगों की जनसंख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। भौगोलिक, जो भौगोलिक जीवन में जो रहता है उसे हम जनसंख्या घनत्व कहते हैं। इसका सूत्र इस प्रकार है, देखिए जनसंख्या घनत्व हो गया आपका, ये अगर सूत्र याद रखें तो आपको पाँच नंबर मिलेगा। कितने मेरे दोस्त, पाँच नंबर। कैसे पूछा जा सकता है कि जनसंख्या घनत्व के उदाहरण देते हुए उसका सूत्र भी लिखे। क्या लिखे, जब हम आपको सब्जेक्टिव कराएंगे ना तो कहिएगा वाह सर, देखिए हम आपको पहले भी बोले हुए हैं कि सबसे पहले हम चैप्टर पर एक्सप्लेनेशन कराएंगे जो कि आपके एनसीईआरटी बुक है, उसके अकॉर्डिंग उसका सब्जेक्टिव, उसके बाद ऑब्जेक्टिव, तब तीनों के तीनों कर लेते हैं तो किसी का मजाल नहीं कि आपको चैप्टर से हरा सके। हम इतना करें कि बोर्ड का मजाल नहीं कि आपको इतना नंबर कम दे दे, ठीक है। अब बात करते हैं जनसंख्या घनत्व। सबसे पहले व्यक्ति की कुल जनसंख्या, मतलब कि मान लीजिए दो लाख व्यक्ति है, तीन लाख व्यक्ति, चार लाख व्यक्ति, और भूमि के कुल क्षेत्रफल, यहाँ भूमि कितना है, मतलब कि जैसे दो बीघा है, तीन बीघा है, कि कितना, दो कट्ठा कितना है, नहीं वो अलग बात है, और कितना से हज़ार से डिवाइड कर देना है, जैसे जितना ना कट जाएगा वो बच जाएगा, वही आपका आंसर निकल जाएगा। ठीक है, समझ गए ना, बहुत अच्छा, ये समझ में मेरे ख्याल से आ गया का। देखिए पहले क्या लिखा है, व्यक्ति की कुल जनसंख्या, मतलब जो भारत में कितना आदमी रहता है वो, और नीचे भूमि के की कुल क्षेत्रफल, इतना भी लिखना बहुत जरूरी है। चलिए अब बात करते हैं विश्व में जनसंख्या घनत्व का वितरण। विश्व में जो जनसंख्या घनत्व का वितरण होता जा रहा है उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। यह स्पष्ट है कि आज महाद्वीपों में जनसंख्या वितरण आसमान छू रहा है। ये जो वितरण का अर्थ क्या होता है, मतलब धीरे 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 बढ़ना। क्या होता है, बढ़ना, आकाश पताल को छूना। आकाश पताल के छूने का अर्थ क्या है कि धीरे धीरे जो जनसंख्या है ना वह बढ़ रहा है। क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जिसमें चीन तथा भारत विश्व के दो सर्वाधिक विशाल जनसंख्या वाले देश है। बिल्कुल मैं दोस्तों, ये जो है चीन और भारत, नंबर वन पे चीन है और सेकेंड नंबर पे क्या है आपका, भारत है। ये दोनों जो है वो विश्व के सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है। आप सोच सकते हैं कितना बड़ा हो सकता है, जिसमें लगभग सैंतीस प्रतिशत भाग निर्वा निवासित है।
इन समस्त जनसंख्या वितरण को चार भागों में बांटा गया। कितने? चार भागों में थे। और ये दोनों के दोनों जो देश है वह एशिया महादेश में ही है। बताइएगा मेरे दोस्त, ये चीन और भारत किस महादेश में? तो एशिया महादेश में ही है, है ना। चलिए यहाँ पर एक बार और स्पष्ट कर देते हैं। यह स्पष्ट है कि आज महाद्वीपों में जनसंख्या वितरण आसमान छू रहा है, मतलब कि वो धीरे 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 धीरे, मतलब मान लीजिए यहाँ पर पाँच था तो आज क्या हो रहा है, 2022 तक आते आते सौ पाँच सौ ऐसे हो गया। कितना हो गया? पाँच सौ हो गया है। या पाँच था, अब 2022 में पाँच हो गया। अब ये ये था उन्नीस सौ सत्तर था, उन्नीस सौ अस्सी था, उन्नीस सौ साठ था, ये सब था, ठीक है। चलिए अब आगे चलते इसे चार भागों में कैसे बांटा गया है। उच्च जनसंख्या घनत्व के क्षेत्र, उच्च मतलब बहुत ही अच्छा खासा, मध्य वाला मतलब मिडिल में होता है, जो कम जनसंख्या वाला मतलब कि कम लो होता है वो, प्राय बिना बसे हुए क्षेत्र। कोई कोई ऐसा भी जगह है जहाँ पर लोग बसते नहीं, निवासित नहीं होते हैं, वो हमेशा काम करते करते एक जगह से दूसरे जगह जाते ही आते रहते हैं। तो ये चौथा भी याद करने वाली बात है, लेकिन ज़्यादा आपको खास कर याद करना है उच्च जनसंख्या वाले घनत्व के क्षेत्र, ये हो गया मध्य एक कम, ठीक है। तो चार प्रकार के होते हैं, ये चारों के चारों याद कर लीजिएगा, ठीक है। आपसे ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि विश्व में जनसंख्या घनत्व के चार, या तो ऐसे भी पूछा जाता है जनसंख्या वितरण के चार भागों बांटे गए वो कौन कौन से थे, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं विश्व में जनसंख्या घनत्व एवं वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। जनसंख्या घनत्व क्यों हो रहा है, मतलब बढ़ रहा है, और इसके वितरण छू रहे क्यों, इसके बारे में बताना है, ठीक है। तो विश्व की जनसंख्या आसमान छू रही है, तो बिल्कुल सही बात है, जिसमें विश्व की 50% जनसंख्या स्थल के केवल पाँच भाग पर रहती है। मतलब 50% जो है ना अस्थि है, क्या है, स्थल है, मतलब कि जमीन उमीन है, उसमें कितने परसेंट रह रहे हैं, पाँच परसेंट पर रह रहे हैं, ठीक है। जिसमें से भूपटल जनसंख्या को आकर्षित नहीं करती है। भूपटल मतलब कि पहाड़ी वहाड़ी जो इलाका है उसे आकर्षित नहीं करती, वो उस पर रहना नहीं पसंद करता कोई भी। जनसंख्या घनत्व एवं वितरण को प्रभावित करने वाले तीन कारक है। कितने कारक हैं? तीन कारक है। सबसे पहले एक बार और स्पष्ट कर देंगे, विश्व की जनसंख्या आसमान छू रही है, बिल्कुल ये सही बात है, जिसमें से 50% जनसंख्या केवल 5% भाग पर निवास करती है। कितने हैं? 50% में 5% रह रहा है, मतलब कि कितना, 10 गुना कम है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए भूपटल जनसंख्या को आकर्षित नहीं करता, मतलब कि यहाँ कह सकते हैं कि भूपटल जो जनसंख्या होती है पहाड़ी इलाका, वहाँ पर रहना बहुत ही पसंद नहीं करते, लेकिन जो स्थल होता है, जो समतल दर्पण होता है, सॉरी समतल जो जगह होता है, वहाँ पर रहना बहुत ही पसंद करते हैं। तो इसके क्या करें, जनसंख्या घनत्व के एवं वितरण को प्रभावित करने वाले तीन कारक है। तो ये आपको सब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है कि जनसंख्या घनत्व एवं वितरण को प्रभावित करने तीन कारक बताए, तो पक्का दो नंबर आप बता दीजिए, दो, दो नंबर मिलेगा। सबसे पहले भौगोलिक कारक, आर्थिक कारक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। कारण देखिए, एक भौगोलिक कारक हो गया, आर्थिक कारक मतलब पैसा वैसा के कारण हो गया, सामाजिक मतलब कैसे, सांस्कृतिक, ये सब के बारे में भी पूछा जाता है, ठीक है।
तो ये भी कुछ आपको समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं यहाँ पे भौगोलिक कारक। तो सबसे पहले हम देखेंगे कहाँ तक हो गया है मेरे दोस्त। चलिए हम आगे चलते रहेंगे थोड़ा सा। भौगोलिक कारक क्या है, भौगोलिक ज्योग्राफिकल फैक्टर्स, ठीक है। जल की उपलब्धता, भूमि आकृति, ये सब के बारे में पढ़ना है। मनुष्य को प्राथमिक क्षेत्र में <clears throat> जल की आवश्यकता सबसे अधिक है। देखिए सबसे बिल्कुल सही बात बोला आपको। प्राथमिक क्षेत्र का अर्थ क्या होता है ये हम समझाते पहले, ठीक है। थोड़ा सा गर्मी बहुत ज़्यादा है मेरे दोस्त, तभी हम आपको पढ़ा रहे हैं गर्मी के कारण भी, ठीक है। क्या करें, मजबूरी है, नहीं मजबूरी नहीं है, आपका आपसे का फर्ज एक क्लास है, मेरे ऊपर दे दे डिपेंड है, तो मेरा फर्ज है कि आपको हम अच्छा से अच्छा देने की कोशिश करें। बस बस आपका एक थोड़ा सा सपोर्ट और प्यार होना चाहिए। क्या लाइक मतलब एक थोड़ा सा एक जुनून देता है कि बच्चे ने इतना लाइक करता है, सौ लाइक हो गया, साठ लाइक हो गया, अच्छा लगता है। सब्सक्राइब कर लीजिए, आप पे डिपेंड करता है कि आपको वीडियो से क्लास करना है, लेकिन लाइक पे ज़्यादा हमको फोकस है, ठीक है। चलिए जल की उपलब्धता क्या कह रहे हैं, मनुष्य को प्राथमिक क्षेत्र में जल की आवश्यकता सबसे अधिक होती है। बिल्कुल मेरे दोस्त, ये तो हंड्रेड परसेंट हम कह सकते हैं कि जो प्राथमिक क्षेत्र है उसमें जल की आवश्यकता बहुत अधिक होती है, क्योंकि जैसे किसान जो है वो क्या करते हैं, कृषि उऋषि उगाते हैं, उगाते हैं ना, तो वो सब क्या करते हैं, कृषि उऋषि उगा उगा के अच्छा से अच्छा काम करेंगे, तो उसके लिए जल की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है, ठीक है। जल का उपयोग खाने, कृषि, पशु, नदी सभी का उपयोग जल द्वारा किया जाता है। मतलब कि जैसे देखिए तो खाने में खाने में जब खाना खाते हैं उस टाइम में पानी की ज़रूरत होती है, कृषि करने के लिए भी आपको पानी की ज़रूरत होती है, पशु को भी आप अगर पानी पिलाएंगे, नदी में भी आपको पानी की जरूरत, सब तरह पानी की आवश्यकता होती है, ठीक है। भू आकृति विश्व के समतल मैदानी भाग पर सामान्यतः सघन बसे मिलते हैं। सघन मतलब कि बहुत बड़ा होता है, सघन मतलब कि ज़्यादा। जैसे मान लीजिए सामान्यतः मतलब कि मैदान जो है समतल है, मतलब बराबर है। यहाँ पर जैसे मान लीजिए ये देखिए ये गोल हो गया, ठीक है, और यहाँ पर एकदम मैल बराबर एकदम प्लेन सा जगह है, ठीक है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ये मानिए तो बहुत ही अच्छा रूम वूम है, तो यहाँ पर रहना बहुत ही पसंद करें। यहीं पर देखिए बात करते हैं, ये देखिए देखिए ये हो गया आपका पहाड़ी इलाका, तो यहाँ पर रहना बहुत ही कम पसंद करेंगे। मेरे बात को समझ रहे हैं ना कि मेरे चित्रों पर थोड़ा सा फोकस मत कीजिए, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये पहाड़ी इलाका, तो यहाँ पर रहना बहुत ही कम पसंद करेंगे। तो यहाँ पर क्या हो गया कि विश्व के समतल मैदानी भाग पर सामान्यतः सघन बसे मिलते हैं, क्योंकि यह क्षेत्र कृषि फसलों के लिए उत्पादन, सड़क निर्माण तथा उद्योग के लिए सबसे अच्छा होता है। मतलब कि समतल जगह रहेगा, वहाँ पर गाड़ी कृषि उऋषि करने में बहुत ही अच्छा होगा। मान लीजिए समतल जगह है तो वहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हम कृषि करेंगे, खेत उत जोत उत कर, तो वहाँ पर बहुत ही अच्छा मुझे कृषि उऋषि उत्पन्न कर सकते हैं, ठीक है। तथा उद्योग के लिए सब सबसे अच्छा होता है। वहीं पर पहाड़ी एवं पर्वतीय क्षेत्र इतना उपयोगी नहीं होता है। गंगा सघन क्षेत्र और हिमालय विरल क्षेत्र है। गंगा जो है हमारे सघन क्षेत्र है, जो कि गंगा के किनारे साइड में हम कर सकते हैं, खेती बाड़ी कर सकते हैं। वहीं पर हिमालय जो हमारा विरल है, मतलब कि वो अच्छा नहीं है, समझ गए। विरल मतलब कम और सघन मतलब ज़्यादा, ये याद रखिएगा, ये भी आपको याद हो गया। अब चलिए आगे चलते हैं। जलवायु क्या होता है, मृदाएं क्या होता है, इन सब के बारे में बताएंगे। जलवायु जनसंख्या के वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाले महत्वपूर्ण कारक है। किसी क्षेत्र में उत्तम जलवायु बसाव के लिए बहुत ही अच्छा होता है। उत्तम जलवायु मतलब कि वहाँ के वातावरण जो है वो बहुत ही अच्छा है, तो वहाँ पर रहने के लिए बहुत ही अच्छी बात है। जबकि गर्म तथा ठंडी भूभाग मानव बसाव के लिए उपयुक्त नहीं है, जैसे चीन, भारत, जापान, बांग्लादेश, यह सब बसाव क्षेत्र है। देखिए ये जो है ये सब क्या है, बसाव क्षेत्र है। फिर से समझिएगा, जलवायु क्या क्या, जलवायु जनसंख्या वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारक है। किसी क्षेत्र में उत्तम जलवायु बसाव के लिए सब के लिए बहुत ही अच्छा है। उत्तम जलवायु मतलब कि जहाँ का वातावरण ठंडा नहीं हो, नहीं ज़्यादा गर्म हो, नहीं ज़्यादा ठंडा हो, मीडियम बराबर हो, वो नॉर्मल हो, तो ये जगह कहाँ, यहाँ पर बसाव के लिए बहुत ही अच्छा हो। जैसे चीन, भारत, जापान, बांग्लादेश, ये सब जगह बहुत ही अच्छा है। अब आगे चलिए, यहाँ पर देखिए क्या मृदाएँ। कृषि का आधार मिट्टी की उर्वरता शक्ति बनाती है। मिट्टी मनुष्य को अस्तित्व एवं वास्तविक भोज्य पदार्थ प्रदान करता है, चाहे पदार्थ या प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मिट्टी से ही प्राप्त होता है। देखिए हम कोई भी चीज़ सामग्री वामग्री प्राप्त करते हैं, जैसे खाना है तो हम कैसे प्राप्त करते हैं, या तो प्रत्यक्ष रूप से या तो अप्रत्यक्ष रूप से। जैसे प्रत्यक्ष रूप से हम चावल उगा किए हैं, ठीक है, और उस चावल को फ्राई व्राई करके बढ़िया से बना बना के जो हमें भूजा वूजा देता है वो अप्रत्यक्ष रूप से आ रहा है, तो उसे ही कहते हैं, ठीक है। तो इतना तक आपका फर्स्ट वीडियो में हो गया, पार्ट वन में बहुत बड़ा वीडियो बन जाएगा मेरे दोस्त, क्योंकि ये वीडियो जो है आपका देखिए फिर से एक बार रिवाइज करा देते हैं, रिवाइज कराना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। वेट, देखिए इसके बारे में समझ ले, विश्व जनसंख्या मतलब कि पूरे विश्व में कितनी जनसंख्या वितरण मतलब छू रहा है, घनत्व तथा वृद्धि, ठीक है। अब आगे चले तो आज हम क्या पढ़ाएं, एक्सप्लेनेशन पढ़ाए। दूसरे दिन अभी पार्ट टू आएगा, उसके बाद बात करेंगे। सबसे पहले आपको परिचय पढ़ाए, उसके बाद विश्व जनसंख्या वितरण कुछ महत्वपूर्ण परिभाषा पढ़ाए, इसके बाद ये सब याद कर लीजिएगा क्योंकि आपको पूछा जा सकता है 2018 के अकॉर्डिंग कितने व्यक्ति थे, तो अंठावन व्यक्ति थे। उसके बाद करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं ये ज़्यादा खास करिए इंपॉर्टेंट है, और ये जब ज़्यादा खास करिए विश्व के 10 सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश 2022 के 2020 के, तो ये 4-5 याद रख लीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो टिक लगा हुआ है ये ज़्यादा खास कर इंपॉर्टेंट, ये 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 और ये कौन कौन है, भारत, चीन, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये सब उसके बाद करते हैं कुल महाद्वीपों की जनसंख्या। तो सबसे ज़्यादा जो है आपका एशिया महादेश है जो हम सब रह रहे हैं उसमें जनसंख्या पॉपुलेशन डेंसिटी के बारे में बताया। उसके बाद ये सूत्र आपको लिख दीजिएगा तो पाँच नंबर मिलेगा, इतना कर देते हैं, ठीक है। ये जनसंख्या में जनसंख्या देखिए विश्व में जनसंख्या घनत्व का वितरण ये धीरे धीरे कैसे छू रहा है, इन सब के बारे में आपको डिटेल में बता दें, ठीक है। तो यहाँ तक आपके पूरा हो गया। देखिए भौगोलिक कारक क्या क्या हो सकते हैं, फैक्ट्रीज के बारे में हम आपको बताए हुए हैं। तो इस सब के सब आपको सब्जेक्टिव में ज़्यादा खासकर पूछे जाएंगे। अब अगले पार्ट में आपको क्या पढ़ाया जाएगा, आर्थिक कारक, ये सब आपको अगले पार्ट में पढ़ाया जाएगा। तो अगले पार्ट के लिए वेट कीजिए। उसके लिए क्या करना पड़ेगा मेरे दोस्त, अगला पार्ट में आपको पूरा के पूरा समझा देंगे। देख रही ये सब चित्र समझाएंगे क्या होता है, ये सब सभी के सभी आपको समझाएंगे कैसे होता है, ये सब समझाएंगे, ठीक है। बहुत डिटेल के साथ आपके लिए वीडियो बना के लाते हैं। तो मेरे दोस्त एक तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ठीक है। उससे पहले मेरे दोस्त अगर आपके भाई बहन टेंथ क्लास में है तो उसे rdx self study के बारे में जरूर बताइएगा। अगर आप भाई बहन दोस्त दोस्त कोई भी नौवां क्लास या टेंथ में गए हैं तो उसे rdx self study के बारे में जरूर बताइएगा। अगर आपको ऑल सब्जेक्ट का नोट्स चाहिए तो इस नंबर पे एक बार मैसेज जरूर कीजिएगा, पचासी अठहत्तर जीरो जीरो सत्ताईस उनचालीस। इस नंबर पे आपको ऑल सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज नोट्स मिल जाएगा। उसमें subjective, objective, model paper, question bank सभी के सभी चीज़ मिलने वाली है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।